नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। प्रदेश के बीकानेर में मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े जमीन खरीद बेचान मामले में राबर्ट वाड्रा की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने इस मामले में राबर्ट वाड्रा को हिरासत में लेकर पूछताछ करने की राजस्थान हाईकोर्ट से इजाजत मांगी है। न्यायाधीश पुष्पेंद्र सिंह भाटी की पीठ में इस मामले की सुनवाई सोमवार को होगी। ईडी की तरफ से एएसजी राजदीपक रस्तोगी व भानु प्रताप बोहरा पक्ष रखेंगे, जबकि वाड्रा का पक्ष सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता केटीएस तुलसी रखेंगे। बीकानेर राज्य के गैर सरकारी स्कूल सीबीएसई तथा सीआईएसई की मान्यता के लिए राज्य के शिक्षा विभाग ने अनापत्ति प्रमाण पत्र के लिए 18 जनवरी से 15 फरवरी तक आवेदन कर सकेंगे तथा विलंब शुल्क के साथ 28 फरवरी तक आवेदन कर सकेंगे। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा निजी प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक तथा उच्च माध्यमिक स्कूलों को सीबीएसई और सीआईएससीई की संबद्धता के लिए विभाग से अनापत्ति प्रमाण पत्र के लिए टाइम फ्रेम जारी कर दिया गया है। जोधपुर जिले के बालरवा गांव में शनिवार देर रात युवाओं की सजगता के चलते 14 लाख रुपए भरे एक एटीएम लूट की वारदात विफल हो गई। मथानिया थाना के अंतर्गत तिमरी कस्बे के पास बालरवा गांव में मुख्य रोड स्थित एसबीआई के एटीएम को रात दो बजे गैस कटर से काट दिया, लेकिन कार में निकले तीन श्रमिकों की सजगता के चलते तीनों नकाबपोश बुलेरो पिकअप में बैठ फरार हो गए। पुलिस ने तीनों की तलाश में नाकाबंदी करवाई, लेकिन फिलहाल लुटेरों का पता नहीं लग पाया। बीकानेर जिले में मौसम अपना मिजाज लगातार बदल रहा है। जहां शनिवार को कोहरे की चादर लिपटी रही तो रविवार को आकाश साफ रहा। इस बदले मिजाज से अधिकतम एवं न्यूनतम तापमान गिरा। इस बदले मिजाज से अधिकतम एवं न्यूनतम पारा फिर से बढ़ गया। साफ चमकदार धूप ने सर्द वातावरण को कम किए रखा। शनिवार को अधिकतम पारा लुढ़क कर 20 डिग्री पर आ गया, जबकि शुक्रवार को अधिकतम तापमान 28 डिग्री के पार चला गया था और वहीं रविवार को अधिकतम पारा फिर से 5 डिग्री बढ़कर 25.4 पर पहुंच गया। जोधपुर के संभागीय आयुक्त डॉक्टर राजेश शर्मा व आईजी नवज्योति गोगाई जालोर जिले में हुई बस दुर्घटना के घायलों को देखने महात्मा गांधी अस्पताल की बर्न यूनिट गए। व अधीक्षक डॉक्टर राष्ट्रीय बेहरा व अन्य चिकित्सकों से उनके इलाज के बारे में जानकारी ली। उन्होंने भर्ती मरीजों के परिजनों से भी बातचीत की और इससे पूर्व अधीक्षक से उनके कक्ष में चर्चा कर पूरी जानकारी ली। उन्होंने जालोर जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता से भी फोन पर पूरी जानकारी ली और जालोर में नौ लोग घायल भर्ती हैं। करीब दस माह बाद कक्षा नौवीं से बारहवीं की कक्षाओं में आज से विद्यार्थी दिखाई देंगे। लिहाजा पुरानी जेल रोड स्थित लेडी एल्गिन स्कूल के कक्षा कक्ष में शिक्षिकाएं सैनिटाइजर कर रही थी। राज्य सरकार की गाइडलाइन के अनुसार 18 जनवरी से कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों की पढ़ाई शुरू हो रही है। हालांकि फिलहाल सप्ताह में तीन दिन ही विद्यार्थियों को पढ़ने का मौका मिलेगा। एक दिन छोड़कर दूसरे दिन विद्यार्थियों को स्कूल में जाने की अनुमति मिली है।
जोधपुर जिला प्रभारी मंत्री महेंद्र चौधरी व वन मंत्री सुखराम विश्नोई ने महात्मा गांधी अस्पताल में भर्ती बस दुर्घटना के घायलों को सहायता राशि के चेक सौंपे। वे आज शाम यहाँ घायलों को मिलने पहुंचे। उन्होंने मुख्यमंत्री की घोषणा के अनुरूप घायलों को पचास हजार रुपए की सहायता के चेक प्रदान किए और साथ ही चिकित्सकों को बेहतर इलाज के निर्देश दिए। उनके साथ संभागीय आयुक्त डॉक्टर राजेश शर्मा, जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह, शहर विधायक मनीषा पवार, नगर निगम उत्तर महापौर कुंती देवड़ा आदि मौजूद रहे। अयोध्या में भव्य राम मंदिर बनाने के लिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और विश्व हिंदू परिषद के साथ ही कई हिंदूवादी संगठन बीकानेर के घर घर पहुंचकर रुपए एकत्र करने का सिलसिला शुरू कर चुके हैं। पहले दौर में उन लोगों से संग्रहण किया जा रहा है जो बड़ी राशि दे सकते हैं। बीकानेर इकाई अब तक एक दशमलव नौ जीरो करोड़ रुपए का संग्रहण कर चुकी है और लक्ष्य अभी बहुत बड़ा है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने जालोर के निकटवर्ती महेशपुरा गांव में निजी बस में करंट प्रवाहित होने से घटित हृदय विदारक घटना पर गहरा दुख व्यक्त किया और कहा कि यह घटना अत्यंत दुखद एवं दुर्भाग्यपूर्ण है। मृतकों के परिजनों के साथ मेरी गहरी संवेदनाएं हैं। किसान केसरी के नाम से विख्यात किसान नेता बलदेव राम मिर्घा की 132वीं जयंती रविवार को श्रद्धापूर्वक मनाई गई। इस अवसर पर कई स्थानों पर श्रद्धांजलि कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। जोधपुर के बलदेव राम मिर्धा सर्किल पर कार्यक्रम आयोजित कर श्रद्धांजलि दी गई और वहीं बनार रोड स्थित अखिल भारतीय आदर्श जाट महासभा के प्रधान कार्यालय में भी श्रद्धा के साथ जयंती मनाई गई। जोधपुर शहर के प्रतापनगर थाना अंतर्गत सैन कॉलोनी में रात को चोरों ने एक कार का पहले गेट खोला और फिर अंदर बैठकर आराम से शराब पी और फिर जाते हुए कार का बोनट और एक गेट ही खोलकर चुरा ले गए। सुबह घर में जाग होने पर बाहर आने पर कार का बोनट गायब देख सभी हस्तप्रद हो गए। कार में नमकीन और शराब का पौवा मिला है। सूचना पुलिस को दिए जाने पर मौका मुआयना किया गया। राजस्थान में करीब 11 महीने बाद सोमवार से कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के स्टूडेंट्स के लिए रेगुलर स्कूल खुल रहे हैं और इसके बाद अगर सब कुछ ठीक रहा तो फरवरी महीने में छह से आठवीं तक के बच्चों के लिए स्कूल खुल जाएंगे। प्रदेश के शिक्षा निर्देशक सौरभ स्वामी ने बातचीत में यह जानकारी दी। स्वामी ने बताया कि कक्षा 9 से 12 तक के स्टूडेंट सोमवार से स्कूल जाएंगे और हम 1 फरवरी तक स्कूलों पर पूरी नजर रखेंगे। अगर कहीं से भी कोई अप्रिय खबर नहीं आती है तो 1 फरवरी के बाद कभी भी 6 से 8 क्लास तक के स्कूल भी खुल सकते हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।